चल खड़ा हो और पढ़ाई कर आविश्वस्निये क्लासेस पर हाँ तो बॉस अगर आप किसी भी कॉम्पिटीटिव एक्जामिनेशन को दे रहे हैं तो आपको ये कोशन बहुत ही सिमलर लग रहा होगा दोस्तों कि ये कोशन हर जगे आपको मिल जाता है तो इसको कैसे करें अगर आप डारेक्ट अप्रोच लेते हैं अगर आपको माली जी निकाला कि टेन थीटा तो तेन थीटा इसको जैसे को देखा जाए तो तो आप इसको एसे को केसे सॉल करें बिना प्रॉब्लम की तो ट्रिक समझेगा आपको तुने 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 अच्छी ट्रिक बताने आपको बनाना होगा पायथागोर्स ट्रिकलेट अगर आपका कोंच्छन पायथागोर्स ट्रिक बंदा तुरहंत अंसर आएगा बिना ही कुछ करेंगा था कैसे आएगा आप बता देता हूं ओर पयाप से थाइग स्थाट को देखिए था थी फॉर और फाइल तिरी फॉर देखिए तो अगर आपए 5 ही आयेगा कुछ भी कर नेखे तो यह पर जी आएगा तो यह पाइठागोरस ट्रेपले कि अब क्या रागर क्या हुत है तो यह प्यज़े प्या रही है प्य। बी तो क्या एक आंसर 3 by 4 आंसर तुरंत आ गया लोग क्या प्रॉब्लम थी मैंने आपको ट्रिक बता दी एक पैथागोरस ट्रिप्लेक अगर आपको किसी भी कोशन में ऐसा को दिख रहा हो इसमें पैथागोरस ट्रिप्लेक बन रही हो तो वही उसका आंसर होता है अब होती है यह फो हिबाइब शुड़ा नकिता प्रणय मनाटहें पप्क करसäss decision कर सकते है आपको तो आपको गलत होने दूँगा मैंने आपको सब्सक्राइब क्या थी आप अपसली कोश्चन लगाते हैं अब देगे 512 और 13 अब मैंने आपको तुरंत बता दिया कि यह क्या था अब यह चीज तो चलो सिंपल थी अब देखते हैं यह कोश्चन यह जो ऐसे कोश्चन आते हैं में बहुत ही गुमादर आते हैं और आपको मैं बता दू इसमें कंफ्यूज हो जाओगे आप और कंफ्यूज चलिए मत भी हो अगर आपने लगा भी लिया तो आपका कम से कम यह पांच लाइनों में लगेगा और कम समय में तो बिल्कुल ने लगेगा तो इसकी ज़रा एक आप इसकी वेल्जिव मुझे मुझे लाइद करके बताई है तो आप एक बास बताएं अगर आप इसको solve करें कैसे करेंगे कि वैसा formula से क्या होता formula 10 A का दोनों में लगाएंगे इन दोनों लगाके उसको solve करेंगे फिर आपको equation में लेगी equation के बाद आप उसके splitting method तो आपको दिमाग हो गया खराब, तो कि competitive examination में इतना बड़ा लगाने कुछ जो होती नहीं है, नहीं से आप कभी भी competitive examination में नहीं आती है, मतलब यह theta 1 माल लीजिए, यह theta 2 माल लीजिए, अगर वो कभी भी 1 के equal दी गई है, तो trick simple होती है, कि theta 1 प्लस theta 2 is equal to 90 degree हमेशा होगा, बिल्कुल ऐसा ही case के साथ होता है, कोट के साथ, कोट theta 1, कोट theta 2 is equal to 1 दिया गया है, तो कुछ भी सोचना नहीं है, theta 1 प्लस theta 2 is equal to 90 कर दीजे, theta की value अपने आप आए रही नहीं से नहीं में आया, चलिए आपको करके दिखा दिते हैं कैसे करना है, यह मान लिए ठीटा 1 है, तो देखी पहले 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 कोशन में आप लिखता हूँ, 3x plus 4, theta 1 plus theta equal to 90 degree होता है, तो theta 1 यह रहा, theta 2 क्या है, 6x, यह minus का 4 है और यह plus का 4 है, और यहाँ पर क्या आगे, 90 degree क्यों, क्योंकि हमारा यह trick कहती है, यह है trick, ठीक है, हो गया, अब 4 से 4 कड़ गया, 3x plus 6x कितना होता है, 9x, 9x equal to 90 degree x की value क्या हैगी, 10 degree, क्या आपको कुछ सोचना पड़ा, क्या आपको steps कुछ लिखने पड़े, क्या सर्फ यह trick याद कर गयेगा, बस, आपको यह trick याद है, क्या है, तो आपको सब कुछ हो गया, अब वैसी मैंने आपको क्या बताया था, कौट का भी यह होता है, ठीक यह दौनों को ठीक प्लस कर दो, 90 degree के एककोल कर दो, तो बिल्कुल कर दीजिए आप 6x plus 3, और प्लस 3x माइनस का 3, माइनस 3 से प्लस 3 कड़ गया, 6 प्लस 3 होता है, 9x equal to 90, फिर से x की value क्या आगई, 10 degree तो दौनों में ही x की value, 10 degree होगी, यह आप लिख लिजे करिए, बहुत ही important चीज़े मैं बताता हूँ, आप लिख जरूर लिजे करिए, जिससे आपको याद रहे कि यह tricks मैंने अपने paper में आपको अपनानी है, तो जली देख लेते हैं और अगले questions, हाँ तो boss अब किसी भी competitive examinations के last year के, मैं आपको जो बता रहा हूँ, last year के 10 years के paper उठा के रखना, तो यह जो आपने मैंने, अज मैं अपनी वीडियो में यह question बताए है न, the most important questions है, और आपको तुरंथ ही कहीं न कहीं मिल जाएंगे, और अगर आपको मिल रहे हैं ऐसे question, क्या आपको ऐसे question मिलते हैं examination में, तो मुझे comment में नीचे जरूर बताइएगा आपकी feelings, कि आपने मैंने वीडियो बनाई है, वापके लिए, बल्कुल कुछ आपको मिला, ऐसे कुछ की नहीं मिला, तो चलिए देख लेते हैं, एक question type ऐसे ही भी आते हैं, आपकी ऐसे क्या है, कि आपको दे दिया जाएगा, कि A plus B is equal to 45, कुछ भी दे दिया जाए, 60 दे जाए, मुझे उससे मतलब नहीं, कुछ भी दे दिया जाए, ठीक है, अब वो कह रहा है, find the value of 1 plus 10 A और 1 plus 10 B की value आप निकाल दीजी, अब क्या इसको आप solve करेंगे, नहीं करेंगे, दोस्तों, यह सब trick का होता है, अगर आप trick दोस्तों, मैं आपको बता दोराओ, आप यह कोचिक नहीं पढ़ते हैं, तो कोचिक नहीं पढ़ते हैं, यह ऐसे trick बता जाती है, है कि अगर आपको ऐसा कुछ दिया जाए कि a plus b equal to 45 आपको solve पहली बात तो आप किसी भी committee examination जा रहे हो तो solving approach नहीं होना चाहिए आपके लिए smart approach होना चाहिए कि smart approach से आप किसी question हो कैसे लगा देते हैं ठीक है तो अगर देखिए अगर a plus b 45 है तो a और b के कुछ ऐसी value रखिए जिसमें 45 आ जाए ठीक है अब मान लिए मैं a की value रखता हूँ 45 और b की value 0 रखता हूँ 45 प्लस 0 45 तो अब question देखिए कितना सिंपल हो गया अब देखिए जली को देखते हैं तो यहां पर आउसर आपको याद रखना तो याद रख लिजी यह तो इसका फंडा होता है boss कि अगर आपको ऐसे question देखिए तो उसका अंसर हमेशा ही तू आएगा आप कोश भी कर लीजिए आप मालेजिए आप कहते कि मैं आगर नहीं रखू 45 और 0 ऐसे नहीं रखूं आगर मैं कहा दूं कि कोई मतलब नहीं है तो 10 अगर मैं 25 की value मैं दिखाऊं तो कितनी होती है तो यह होती है आपकी root 2-1 होती है आप देखिए आपने क्या कहा कि मैं 25 रखूंगा तो आप रख दीजिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर 25 रख रख रहेंगे यहाँ पर 25 रख रहेंगे तो क्या हो जाएगा वन प्लस 10 साड़े 25 मतलब 22 वन वाई 2 का whole का square हो जाएगा तो कि यह दोनों मिल जाएगे कोई एक ही value है दोनों की तो अगर मैं यहाँ पर देखूं तो यहाँ पर इसकी value लगा लें मेरे जैसा आप करें तो आपको अभी simple लगेगा चाहिए आप याद कर लें इसका हमेशा ही note कर लें कि अगर ए प्लस भी 45 यह कुछ भी हो हमेशा answer तो ही आएगा नहीं आपको याद है तो आप यह concept कर सकते हैं अब चलिए अगला question है इंदा वीडियो का last question और य सब्सक्राइब तो भी आपको यह question मिल जाएंगी बच्चों अब देखिए पहले question के कह रहा है कि sin theta minus cos theta is equal to 0 और आप से value पूछ रहा है 4 यही problem आ जाती और बच्चे घबरा जाते हैं और value उत्वरंत नहीं निकलती लेकिन कुछ नहीं था मैं आपसे पिर कह रहा हूं कि देखिए 0 नहीं रख सकते अगर 0 रख दी मैंने तो क्या हो जाएगा यहां पर माइनस का वन आंसर आएगा लेकिन अगर नाइंटी रख दी मैंने तो 90 देखिए sin 90 क्या होता 1-0 तो अभी यहां पर नहीं होगा लेकिन अगर मैंने theta की value 45 रख दिये बहुत जान समझे अगर थीटा की value 45 रखी तो sin 45 क्या होता है 1y root 2 माइनस cos 45 क्या होता है 1y root 2 तो आंसर 0 आ जाएगा तो बिलकुल यहीं था ठीटा की value 45 उसमें उठाकर रख दो अब क्या है अब तो question तो हो गया आदा solve अब क्या है बस value निकाल ली है ठीटा की value क्या है pi by 4 क्योंकि 45 को pi by 4 का 4 plus cos pi by 4 का 4 मतला 1 by root 2 का whole 4 प्लस 1 by root 2 का whole 4 अब एक बात बताईए 1 by 2 का root 2 का square करते वह 2 होता है तो यह क्या होगे 1 by 4 प्लस 1 by 4 तो 2 by 4 तो answer क्या आगे आपका 1 by 2 को सोचना पड़ा तो आप सोचिए नहीं आप सिर्फ करने पर ध्यान दीजिए अपने तुरंती आंसर आ जाएगा दोस्तों अब देखिए अगले के यह दो question देखिए बहुत जान से देखिए कुछ सेम लगेंगे आपको यहां साइन का दिया गया यहां पर पूछा गया तो एक ही question है वह उसमें कोई difference नहीं है तो ऐसे question आपको जरूर आते हैं पीपर में और कैसे लगाने वागता तो इसकी ट्रिक मैं आपको बताता हूं यह अगर किसी भी trigonometric function का मैं आपको लिखके बता देता हूं दीजे इससे वड़िया क्या हो सकता आप के लिए किसी भी trigonometric function प्लस trigonometric function का square दिया गया उसका answer 1 है तो हमेशा उसका answer 1 ही होगा कुछ भी कर लीजिए आप चाहे आप उपर से नीचे कूच जाएए चाहे आप सूसाइड कर लीजिए उसका answer हमेशा नहीं बदलेगा उसका answer 1 ही रहेगा तो देखिए अगर यहां पर 10 sign है था तो इसका sign ही का square हो गया और answer 1 है तो इसका answer हमेशा 1 होगा यह वाले जो question है इसका answer की value 1 ही आएगी अब देखिए इसमें कोई से दिया गया है और इसी का square कर दिया गया और answer 1 है तो देखिए इसका answer कुछ भी कोई भी चीज़ दिखिए उतर पर answer उसका one ही होगा आप कुछ भी सोची यह नहीं सोची उसे मतलब नहीं तो नमस्कार दोस्तों आज की बहुत बच्छी वीडियो थी आयते हैं आप हर tips and tricks मैं समझा दी अगर आपको बिल